कि अम्र किसान का बेता था वो धड़ता का भंदार वल्रब भाई पटेल ना कहलांता था सर्दार क्रिशत कार्विक जन्गान सिर्था उसको प्यार अपार अखिल देश ने उसे रह्मा किया था स्वीकार गान्धी बापू का शिष्ष सत्य अहिंसा का अवतार किन्दु एक भारत करने को धर लेता हत्यार लाव पुरुष संबोधन था वो लोहे की वीवार तेज पुंज तुम शक्ति पीठ तुम बलका सांगर अपरम पार रडी देश का अम्र नामन इंसकी का रोग संगां कि अठारा सब्सक्रावन में अंग्रेजों को डलकार ने बाएं पैले स्वदंप्रता संगरां के एक सक्रिय सिपाही थे जडे भाई पड़े करमसत गाउं के इस पाहदु देश बक्त किसान और उनकी पध्यूं दाड़ भाईं के पांच पीटों और एक बेटी में से चोथे पुत्र थे वल्लब भाई बालब वल्लब ने करंसत के बाद नड़्यान से अपनी हाई स्कूल की शिप्षापूली की फिर तेरा साल की उम्र में उनकी शागी भी हो गए छोटी सी जडे भाई से दो बच्चों बेटी मणी बेहन और बेटे टाया भाई को जल देने के पाद जडे बाई असमय की चल वसी सभी बदलने और बीस्वी सभी आने पर उनका जीवत की एक चमतार की तरह बद्दा प्रीडर का इंग्रान पास करके वो फटातत करने लगी पहले खुद्रा फिर आन और उसके पाद एहमदाबाद में मगर चल दी पकालत छोड़कर उन पैरिस्टर बढ़ने के इच्छा से इंग्लेंड चले गए लंडर में पैरिस्टरी में अवल आने और वजीफा जीतने बादे वो अनुखी भारती आई अब दो एहमदाबाद की परिष्टा दालत में पैरिस्टर पठेल की जिरह और जीतों की दूम मच गए तभी एक युख गुरुष ने वल्लम भाई के जीमन की धाराई बदल दी तक्षन अफ्रिका में सत्याक्रह के अहिंसक अस्त्र से गोरे शासकों को सबक सिखाकर भार्द वापस आये पैरिस्टर मौंदास करफचत करफ़ी से बिलकरर बल्लम भाई ने अपने कुछ परसों से सीखे विदेशी गवहार और संसकार अगेशाटे के लिए त्याक दिये और अब वो अपने खेडा के किसानों को हक दिलानी के लिए बापू के साथ अंदोलर में कूद पढ़े अब उनके पैरों में जूदे में गाउं की दूल थी पेदे में भारत भूमी की शस्यशामला दर्दी मत्वेत एकांगी और मस्तिष्क में एक नए स्वतंत्र भारत का सखना तभी बार्डोली के मजबूर मजलूम किसानों की यादना का समाचा उनके पास पहुंचा तुरित वल भाई महां पहुंचे और यूँ शुरू हुआ भारत का सबसे बड़ा और सखल किसाना दोलग बार्डोली वल्लग भाई में बार्डोली के 87,000 किसानों को ऐसा अटल अडिक अचल मनुबल दिया के अंग्रेजी सरकान ही उगे और एक बरस के पाद फुटालागान माफ कर दिया गया अब तो पुरे देश में लोग बल्लग भाई के नाम के कसमे खाने लगे स्वैन महादमा गानी ने कहा अब बल्लग भाई मेरे शिश्चे या साथी नभी सारे देश के सर्दार हैं और देश को मिल गया एक अनोखा असरदार सर्दार सर्दार पटड़ी के नाम और देश बत्ति से अंग्रीज डर कर कामने लगे 1930 के नमत सत्यांग्रा और दानी पूच में वो बापु से भी पहले दिरफ्तार किये गए तो 1932 में फिर उन्हें बापु के साथ भी जेल में दो सालों के लिए डाल दिया गया मगर आजादी के दीवानों को स्वतंत्रता के परवानों को कौन दिरफ्तार कर पाया है जेल से जूटते ही सरकार को कौनरेस के नई राष्टपत्यक्षपत पर चुना गया और उनकी सरपरस्ती में राष्टवादी भार्गियों ने तमाम बिटिश सूपों में जीन रासित कर वहाँ अपनी स्थानिक सरकारी बनाए किन तो सरकार का समना किवल सरकार बनाना नहीं था उनका स्वपन दो उठा एक ऐसे नए भारत का जहां हर रंग, हर लूप, हर जात, मज़द, तब्देकर अंगुस्तानी एक साथ मिलकर एक ऐसा नया भारत बना सके जहां पूर्ण स्वराजी के साथ सारे समाज को गरीमी अशिक्षाः छुआ छूच से भी आधादी मिल जाए इसकी पहली रंगी थी भारत को अंग्रेजों की गुलामी से आधाधी ताकि भream के लोगों की अपनी सकार सब के साथ हूर सब के विकास के लिए काम कर सके बंगो की अग्वाई में अग देश ने अंग्रेजों को अंतिंचे तावी देती करेंगे या मरेंगे विटेंडे अंग्रेजों भारत छोड़ो बस फिर क्या था संगरश्टी रंग बेगी पजिए तीन सालों के लिए सर्दार बटे को थी सत्या गड़ी रिताओं के साथ जेल में धूंस दिया गया दो सालों के बाद अंग्रेजों को बापो तेसरी शिशों और साथिनों को छोड़ना है स्वद्धिता के सच होने के साथ अब सर्दार पर कई एक ने जिब्धारियां थी आने वाली आजादी की तैयार और एक नए भारत के लिए ने लोगतांजिक सब्धितां की संद्ध रचा जैसा उनके साथ इपने खुद कहा था सर्दाम एगी छेली हथावड़ी एकर एक नए भारत को भूखे रहा है स्वालीन दातों प्राप्थ हुई लेकिन खंडित भारत में दियुक्ते विभाजन वारादी अंधिकार को अभी दूख करना था जब देश के खंखंड होने दा भैयो खंड होने लगा तो सर्दार में निर्म है होकर खुद अपनी केवर सर्दार कौन साथ्यों को भी चुनावकी देता ली और जब दूखंड को बचाने के लिए सारी देश का आखाश वानिव्यानों से भर गया और फिर हैदराबा और जुनागर के भारत में मिल रही करन को पकिस्तान से चुनावकी मिली सर्दार चाहते थे कि देश की एक इंच दर्ती अबाउन विभाजित नहीं होनी चाहिए नए भारत को एक करने के लिए समझा पुझा कर मना कर 562 लियासतों को सर्दार लिया की सूजबूज सदा शरिता संबल से एक नए स्वतब्र भारत का अभी अंग बना लिया हमारे लिए अखंड भारत के लुशार्थ का यह एक महांतर अध्यारे है जैसा उन्होंने स्वैं कहा था हमें नए धागों को पुराने दाने बाने में ऐसे बिरूना है कि एक दूसरे में गुंद जाएं और बहतरी फुनामट बादा एक नया भारत उभर कर साथे आँ सके अंततहर अपने वंज्र ध्रड संकल्प से एक नया विराव विशहां इंक भारत श्रेश्ट भारत बनाकर दिखाई दिया सर्दार ने संसार के सबसे बड़े प्रजातर में के शिक्ति को प्रणाम करने के लिए देश ने बनाया है ये समत्समारक स्वाधीन भारत को समर्थ भारत में बदलने वाले सर्दार पढ़े को समर्वित प्रेर नातीत भी है प्रदानमंत्री श्री नरेक्र पूदी के विद्रत्व में बनी विश्व की इस शाहुतम प्रतिमां के सामने आकर सारी दुनिया जैसे स्वैन की नदमस तक हो जाती है देश को बढा करया वो अमिंपनल पदासता उसेन को इंश्त्रु दल ज नद ने समान सभूर्ष प्रवल प्रे ND मोस्गेशिकान संमानि ए प्रे ND मोस्गेशिकान संमानि ए आपी तुस्त अबेशिकात समाने है निजाया अगाशको चुछी मुदी के हैं यह सोंके तुमी उनाए घराई, प्रावह न का ओड़ खिर कुछी मुदी हुदाका ङए खिर कर वrice समाने है अर्ली तुमी तुमी खिर कोो.. झाले डिष्दयर राव पालेश जो आपने, उपालेश झाले करने रखने, जो ऊपने, जो आपने. कैसे हुआ? कगर चंपी इस गुद्धियत अब्रू गुवर प्रित्मा को पनाने के लिए सबसे पहले नदीबर चाहन हजार बांट सोफ टूरी मीटर का रांट बना कर परिसी हाँ चेसों वीटका को वीटका को पनाने के को वीटका क्यी चुद के लोगिस अब्राया्तिका cost प्रित प्दे हाँ कर त knee-ब्राइ lenसे हैं, क्या थासों प्रूब लिल्खके उस्चिवर च्रित्मा काश्यच का का वीटकी चुदtechn है्योल कि प्र additionsे हैं प्राव करें फड़ार प्रावन सोग्राइब करें एक जड़ार चिवार सिर्ट फंजी में कि इस लगे इस भीत इसाया कैनल chrom इए संतर हजार में इक ब्रिंद prol JIMS एक ब्राजम सेटों स्थेक्टी पैस प्रफिक प्रेंधे स्टाइब एडिप़ी पारी में में। अरिसी होंतिन बडाने में एक 2 अडियरी के प्रफियरी इश पैस्पारी इटियर ग्री इज्टिंग पारी तोसो पचास राद प्रेंधे जान हजार पांग सौन से ज्यादा स्क्रिप फोर्स और गल्प नाव कमानते हैं हम अंगर्द से कैसे थे हैं कि उपकुल मिलाकर इस्टॉक्शनल फ्यूटी के निर्मान में पाचांगे लिशत पांग सामान मजदूर इंजिनियर्स और अक्सपर्स थे भारती हैं जानते हैं के 382 मीटर उंचीस नंतर तत्मा को बनाने में तुना सब्रका रखा प्रिजविक के लिए बार में और निर्मान के लिए 34 में यानि पुल मिलाकर के लिए 46 में इस और इसी तता बनी देश के शिरकार के लिए काणों की अध्युदीयक शान प्रत्ना जो सिर्थ आज की नहीं बलके आने बाले नजाने कितने सानुदर प्रूम नी चंचपार की नहीं जिलाली से महीं रगाता इमान के लिए इंग जुदर लगाता इमान के जुदर दर्कम जाने इतों इंग परिशम धियार और गासा धियार भार्व की सवा सव करो जाना और तभी दिवो मारा इन परिणा सिर्मा जो कहलाता है भारत की नई पच्चा Statue of Unity, विश्व की सक्से और जी प्रदिवा